Hey my beauties, welcome to my channel, आज का टॉपिक है Swiss Beauty Lip Satin Matte Lip Crayon मेरे पास ये 5 shades है ये बहुत ही easily available है, website पर आपको मिल जाएंगे purple, nika, amazon, flipkart इन सब जग आपको मिल जाएंगा, at the same time ये drugstore में भी बहुत ही easily available है मैंने इसको flipkart से purchase किया था, because वहाँ पर single piece available है but at the same time वहाँ पर set में भी available है 3 का set है, 4 का set है, 6 का set है तो आप चाहें तो set में ले सकते हैं, आप चाहें तो single piece ले सकते हैं मैंने set में लिया था, 4 का set लिया था और एक lipron मैंने अलग से लिया था because वो shade मेरे पास नहीं था मैं जो set मैंने लिया था, उसका rate और जो single piece मैंने लिया था उसका rate मैं दोनों ही चीज़े नीचे description box में mention कर दूँगी आप वहाँ पर check जरूर कर लिजेगा ये एक बहुत ही comfortable lipron लगा मुझे क्योंकि इसकी packaging आप देख सकते हैं बहुत ही simple है बिल्कुल आप pen की तरह इसको hold कर सकते हैं और apply कर सकते हैं तो application इसका बहुत अच्छा है, comfortable है इसकी जो cap है वो seal हो जाती है तो ये lock हो गया इसका cap तो आप easily इसको pocket में या purse में carry कर सकते हैं इसकी जो body है वो color coded body है आप आराम से body देखकर आपको पदा चल जाएका कौन सा shade है बट यहां नीचे भी sticker है जहां पर color का name और shade name दोनों ही mention किया हुआ है इसकी जो quantity है वो 4.54 gram है और इसकी shelf life 3-4 साल तक है यह एक retractable product है आपको जितनी lipstick चाहिए आप इस तरह से roll करके निकाल लीजे बाहर और फिर इसको roll down करके आप अंदर कर दीजे तो यह चीज मुझे इसकी बहुत अच्छी लेगी इस तरह से lipstick जो है वो waste नहीं होगी इसका color payoff pigmentation बहुत अच्छा है आपको single swipe में ही color आजाएगा बार बार आपको build करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यह application भी जो है इसका वो बहुत comfortable है यह creamy matte formula है तो यह matte finishing देता है बट application इसका बहुत ही easy है आप easily आप इसको लगा सकते हैं आपको बार बार रब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसकी staying part जो है वो 5-6 घंटे तक आराम से रहती है बट जब यह आप oily food खाएंगे अफकोस बाकी सब lipstick की तरह यह भी fade होती है पर इसके जो dark shades है वो पुरी तरह से remove नहीं होते हैं आपके lips पर यह एक हलका सा tint छोड़ देता है और वो tint जो है वो काफी long lasting है यह मैंने personally notice किया है इसके जो dark shades के साथ मैंने यह चीज़ notice की है light shade जो है वो fade हो कर निकल जाएगा बट जो dark shades है वो fade हो कर tint छोड़ देता है और यह तभी remove होता है जब आप किसी cotton या कपड़े से इसको remove करते हैं यह transfer proof या smudge proof नहीं है यह smudge होता है transfer होता है बट यह बहुत ज़्यादा transfer नहीं होता है एक दो बार यह transfer होता है और फिर उसके बाद यह आपके lips पर बड़ी अच्छी तरह से असानी से यह set हो जाता है अगर आपके lips dry हैं तो आप इसको एक बार try जरूर करिए बिकाज यह बहुत light weight है और यह dry lips को बहुत ही जल्दी smooth और soft बना देता है fine lines को feel करता है और जो skin थोड़ी सी उठ जाती है dryness के वज़े से उसको भी set कर देता है यह मैं आपको अपने personal experience से बोल रही है इस winter में सच में मैंने यह चीज़ नोटिस की है कि मेरे lips जैसे कि बाकी सबके होते हैं dry हो गए थे तो मैंने इसको ही try किया था कि let's try this because description में लिखा वा था कि dry lips को smooth कर देता है तो मैंने इसको try किया था और थोड़ी ही देर के बाद सच में मेरे जो lips हैं वो soft और smooth हो गए थे मैंने जब इस तरह से रब करके check किया था तो मेरे lips सच में बहुत soft हो गए थे और जो fine lines आ जाते हैं dryness की वज़े से वो भी fill हो गए थे और जो skin उठ जाती है वो भी वापस set हो गए थे तो मुझे यह चीज़ बहुत अच्छी लगी I was really impressed by the product कि इसने जो claim किया है वो actually workable है तो मुझे यह lip crayons बहुत अच्छे लेगे यह तो हो गई सारी बाते lip crayon के बारे में अब चलिए मैं आपको swatches दिखाती हूँ तो जो पहला shade है वो है यह यह पीचेज और क्रीम्स यह आप देख सकते हैं मेरे लिए perfect nude shade है everyday kind of color है यह अगर मैं इसको थोड़ा सा customize करूँ एक dark lip liner के साथ तो यह थोड़ा सा और अच्छी तरह से इसका color आ जाएगा बट अगर मैं बिल्कुल nude रखना चाहती हूँ अपने lips को तो मेरे लिए shade perfect है जो second shade है वो है यह it is hazelnut आप देख सकते हैं बिल्कुल नहीं दिख रहा है मेरे lips के उपर तो अगर मैं lip balm की तरह इसको यूज़ करना चाहूँ अफकॉस मैं यूज़ कर सकती हूँ अगर मैं color expect करो तो यह मेरे lips पर कोई भी color नहीं दे रहा है तो जो पहला shade था peaches and creams और यह second shade hazelnut इन दोनों shade के बार में मैंने जो चीज़ नोटिस की वो यह कि जब मैं कोई oily food खाती हूँ तो यह धीरे-धीरे fade होते होते हैं पुरी तरह से remove हो जाते हैं यह shades मेरे lips पर कोई को भी tint नहीं छोड़ते हैं तो अगर मैं चाहूं तो मैं इन दोनों shade को everyday kind of color की तरह से wear कर सकती हूँ या फिर lip balm की तरह wear कर सकती हूँ other than that मेरे lips पर यह color show नहीं हो रहे हैं तो अगर आप मुझसे ज्यादा fair हैं तो आपके लिए perfect nude हैं बट अगर आप मेरे skin shade के हैं या wash out कर सकते हैं यह जो shade है यह red wine आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से compliment कर रहा है मेरे skin पर यह transfer होता है जैसे कि मैंने आपको पहले बोला था बट यह बहुत जादा transfer नहीं होता है तो first अब देख सकते हैं यहाँ पर second यहाँ पर है यह बिल्कुल हलका सा transfer हुआ है यह smudge भी होता है मैं आपको यह dark shade में दिखा रही है विकाज new shades जो है वो उसमें नहीं पता चलेगा transfer हुआ है या नहीं यह smudge हुआ है नहीं इसलिए मैं आपको यह dark shades में दिखा रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि smudge करने के बाद भी मेरे lips पर यह color है this is I was talking about कि जब यह fade भी होता है तब भी यह एक बहुत अच्छा tint lips पर छोड़ देता है जो fourth shade है वो है Russian red again मैं आपको इसको smudge करके और transfer करके दिखा देती हूँ झाल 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 यह भी ट्रांसफर होता है, समझ होता है, बट यह टिंट छोड़ देता है. जो लास्ट शेड मेरे पास है, वो है यह, इट इस बरगंडी. यह शेड बहुत ही हलका सा ट्रांसफर होता है, बट यह भी समझ होता है. तो यह थे सारे स्वाचेज, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन में से कौन सा शेड आपको सबसे जादा अच्छा लगा, मुझे कॉमें सेक्षिन में जरूर बताएगा. वीडियो ने लगा लगा, एक रखूर अच्छा लगा, तिल दे बागा. यह शेए बगा, वीडियो ने जरूर लागा, टिल दे लागा, बट फिर लोगा.